दोस्तो आज की वीडियो वाकई में काफी तगड़ी होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम रेसल मेनिया 40 में होने वाले रोमर रेंस वर्से कोडी रोर्स के मैच के बारे में बात करने वाले हैं क्योंकि जिस हिसाब से इस मैच को लेकर इनकी स्टोरी लेंड को दिन प स्किल है क्योंकि रोमर रेस के साथ पोल हैमन सोलो सिक्वा और जिम्य उसो के लावा दारोक भी होंगे और क्या पता एंड मोके पर रोमर रेस की मदद करने ब्लेड लैंग के न्यू मेंबर के रूप में ब्रॉन ब्रेकर भी आ जाए तो दोस्तों इस बात पर संकेत भाई लि और कोडी रोर्स ने पिछले साल की रेसल मिने 39 से बहुत कुछ सीखा है तो वो अकेला नहीं आएगा तो दोस्तों संकेत भाई ने बिल्कुल पॉइंट के बाद बोली है कि जब डडुली इने कोडी रोर्स की रोमर रेस के साथ चल रही स्टोरी लैन को इतना तकड़ा बन के साथ रिंग के बाहर ठीन भी होंगे और र्जा मैपडाउन के दोनों मैनेजर भी होंगे कवी ज़्यादा रूमरेड है कि निख एडिस भी अपना इंग रिंग डेबियू कर सकते हैं तो क्या पता निक एलडिस भी ठीन के साथ कोडी रोर्स की मदद कर दे। इसके इसके लावा दोस्तों कुछ लोगों का मानना है कि स्टोंग कोड इस्टी वस्टिन भी आ सकते हैं कोडि रोर्स को रोक से बचाने के लिए लेकिन दोस्तों आप खुँछ सोचिए जब रेसल मिन्य फोटी के प्रेस कॉनफरेंस में दैर रोक चोड में ख़ड़े होकर कोडि और इसको एक थपड़ में हिला सकता है वो भी ट्रिपलेज, सेथ रोलिंस और रो इस्मैकडाउन के दोनों मैनेजर के सामने तो आपको क्या लगता है रैसल मिन्या 40 में रोग कुछ नहीं करेगा, सिर्फ खड़ा होकर इस्टोंको और इस्टी वर्ष्टिन और ट्रिपलेज का वेट करेगा ऐसा कुछ नहीं होने वाला क्योंकि दोस्तों अभी डरोली ए के पास रोमन रेस के लिए फ्यूचर में और भी तकड़े तकड़े प्लैन है क्योंकि अब तो डरोली ए के उपर रोग का भी कंट्रोल है और रैसल मिन्या के बाद भी हमें दारोग डरोली ए में दिखाई देने वाले हैं तो दोस्तो ऐसा हो सकता है कि दारोक कैसे ने कैसे करके रोमन रेस को रेसल मेन फोटी में जित्वा देंगे उसके बाद इनकी एक न्यू बलेड लाइन बनेगी और फिर इनके आपस में मदबेध होंगे दारोक बोलेगा कि वो है ट्रैबल चीफ, रोमर रेस बोलेगा कि वो है ट्रैबल चीफ और क्या पता सोलो पोलो भी अपने आपको ट्रैबल चीफ बोले लग जाए तो इनकी भी रेसल मिना 40 के बाद अपनी अलग फ्यूर चल सकती है तो ऐसे में रोमर रेस का रेसल मिना 40 में जीतना जरूरी है तबी ये सब होगा इसके लावा दोस्तों जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि रोमर रेस अभी हल्क होगन के 1414 डेज के रिकोर्ड के काफी नजदीक है तो ऐसे में डड़ोली ई रोमर रेस को हल्क होगन के रिकोर्ड के इतना नजदीक लाकर हरवाना तो पसंद नहीं करेगी इसके लावा दोस्तों इंस्टाग्राम पर अभी कुछ दिन पहले रिकी सी ने वीदा वन्स नाम की एक चेंपियन सिप की फोटो पोस्ट की थी जो कि समोन फैमली और ब्लेड लाइन को दसाती है तो क्या पता रेसल मेना 40 में रोमर रेस के जीतने के बाद ब्लेड लाइन और भी ज्यादा तकड़ी बन जाए और अपनी टीम की पहचान के लिए एक न्यू चेंपियन सिप भी लेकर आ जाए जो कि वर्ल्ड टाइटल तो नहीं होगी लेकिन ब्लेड लैंड टीम की पहचान होगी तो दोस्तों अभी कुछ कह नहीं सकते रेसल मिना 40 तक आते आते इनकी फ्यूड में कुछ भी हो सकता है लेकिन दोस्तों आपको क्या लगता है आपके हिसाब से रेसल मिना 40 में रोलमर रेंस वर्से कोड़ी रोर्स के मैच में कौन जीतेगा मैच वो आप हमें कमेंड के थूप बता सकते हैं तो दोस्तों यह थी मरी आज की वीडियो अगर